हेलो डियर फ्रेंड्स, मैं सुमन और स्वागत करती हूँ आपका अपने चैनल Aapki saheli Suman में। सो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम successful implantation के कुछ महत्वपूर्ण लक्षणों के बारे में बात करेंगे जो ये दर्शाते हैं कि आपका गर्भधारण हो गया है। जब आप कंसीव करने की कोशिश कर रही होती है तो सफल इंप्लांटेशन के लक्षण क्या है ये जानने की उत्सुकता आप में बढ़ जाती है। तो चलिए फिर बिना किसी देरी के आज का वीडियो शुरू कर लेते हैं और जानते हैं successful implantation के लक्षणों के बारे में। सबसे पहले तो आप लोग ये जान लें कि इंप्लांटेशन कैसे होता है। इंप्लांटेशन से पहले होता है फर्टिलाइजेशन। फर्टिलाइजेशन क्या है और यह कब होता है? तो जब मेल स्पर्म और फीमेल एग आपस में मिलते हैं और एक जाइगोट का निर्माण करते हैं तो इसे फर्टिलाइजेशन कहते हैं। ये प्रक्रिया फैलोपियन ट्यूब में होती है। ओवुलेशन पीरियड के दौरान प्रजनन हार्मोन अंडाशय को अंडा बनाने के लिए प्रेरित करते हैं। जब अंडा परिपक्व हो जाता है तो फैलोपियन ट्यूब में आ जाता है और यहाँ पर लगभग 24 घंटे तक रहता है। इस 24 घंटे के अंदर अगर अंडा शुक्राणु के संपर्क में आता है तो फर्टिलाइजेशन की प्रक्रिया शुरू हो जाती है। फर्टिलाइज हो चुके अंडे को जाइगोट कहते हैं। यह फैलोपियन ट्यूब के रास्ते गर्भाशय में जाता है। यात्रा के दौरान यह अलग होता है, बढ़ता है और एक मल्टी सेलुलर आकार में बदल जाता है और गर्भाशय की लाइनिंग में इम्प्लांट हो जाता है। कंसेप्शन और इंप्लांटेशन के बीच लगभग आठ से नौ दिनों का अंतर होता है। मतलब इंप्लांटेशन की तारीख इस बात पर डिपेंड करती है कि आपने कब ओव्यूलेट किया है। यह ओवरी से अंडा निकलने के छः से बारह दिनों के बीच हो सकता है। भ्रूण प्रत्यारोपण के बाद शरीर में कई बदलाव होने लगते हैं। हमारा शरीर ऐसे कई लक्षण दिखाने लगता है जो एक सफल इंप्लांटेशन की ओर इशारा करते हैं और ये दर्शाता है कि महिला गर्भवती हो गई है। तो पहला जो संकेत है वो है ब्लीडिंग होना। हल्की ब्लीडिंग होना शुरुआती प्रेगनेंसी का संकेत हो सकता है। पहली तिमाही में लगभग 20 से 30 परसेंट महिलाओं को ब्लीडिंग होती है, जिसका मुख्य कारण इंप्लांटेशन है। अब आपको ये कैसे पता चलेगा कि ये जो ब्लीडिंग हो रही है ये पीरियड की ब्लीडिंग है या फिर इंप्लांटेशन की? तो इंप्लांटेशन ब्लीडिंग में ब्लड कभी भी फ्लो के साथ में नहीं आता है, बल्कि स्पॉटिंग होती है। इंप्लांटेशन ब्लीडिंग में खून का रंग हल्का गुलाबी या भूरा होता है, जबकि पीरियड में ब्लड का रंग है वो लाल या फिर गहरा लाल होता है। ये स्पॉटिंग एक बार कुछ घंटे या फिर ज़्यादा से ज़्यादा आपको दो दिनों तक हो सकती है। इसमें आपको सैनिटरी पैड्स लेने की ज़रूरत नहीं है, स्पॉटिंग बस नॉर्मल ही रहेगी। दूसरा लक्षण है एंथन। एंथन या आपके पीठ के निचले हिस्से में होने वाला दर्द इंप्लांटेशन का लक्षण ही हो सकता है। यह एंथन स्वयं आरोपण के कारण नहीं होते हैं, बल्कि प्रोसेस के दौरान हार्मोन में अचानक से बदलाव आने के कारण होती है। तीसरा जो successful implantation का लक्षण होगा वो है सर्वाइकल डिस्चार्ज। सर्वाइकल म्यूकस गर्भाशय ग्रीवा से निकलने वाला एक चिपचिपा पदार्थ है। आपको अपने सर्वाइकल म्यूकस की निगरानी करनी चाहिए। ओवुलेशन और इंप्लांटेशन के दौरान महिलाएं सर्वाइकल फ्लूइड में बदलाव महसूस कर सकती हैं।
जब आपका ओवुलेशन शुरू होने वाला होता है, तब ये म्यूकस थोड़ा गोंद जैसा या क्रीमी नज़र आता है। ये गाढ़ा तरल पदार्थ स्पर्म को जीवित रखने और तैरने में मदद करता है। अगर आपके पीरियड मिस हो गए हैं और इसी बीच वजाइनल डिस्चार्ज बढ़ जाता है तो ये सक्सेसफुली इंप्लांटेशन का एक लक्षण हो सकता है। सक्सेसफुली इंप्लांटेशन का चौथा जो लक्षण है वो है थकान। एग फर्टाइल होने यानी कि प्रेगनेंसी शुरू होने के एक सप्ताह के अंदर महिला को शरीर में ज़्यादा थकान महसूस हो सकती है। शरीर में कमजोरी महसूस होने पर उन्हें बार बार आराम करने की इच्छा होती है। यह थकान बिना काम किए भी बॉडी में फील होती रहती है। पांचवा जो लक्षण है वो स्तनों में कोमलता। इम्प्लांटेशन के बाद बढ़ा हुआ एचसीजी प्रोजेस्टेरोन और एस्ट्रोजन हार्मोन स्तनों की कोमलता को बढ़ाता है और कई मामलों में स्तनों को छूने से दर्द भी होता है। सूजन या झंझनाहट भी महसूस हो सकती है और इसके साथ ही निप्पल एरिया का रंग भी ज़्यादा गहरा होने लगता है। छठा जो लक्षण है वो है मॉर्निंग सिकनेस। यह सफल इम्प्लांटेशन का एक प्रमुख लक्षण है, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि सभी महिलाओं को सुबह के वक्त ही इसका अनुभव हो। जी मचलाने या उल्टी दिन में कभी भी हो सकते हैं। प्रोजेस्टेरोन आपके पाचन को धीमा कर देता है, जिससे मतली का एहसास होता है। इस दौरान आपके सूंघने की क्षमता में अधिक संवेदनशीलता आती है, मतलब आपको किसी भी गंध का अनुभव है वो जल्दी पता होने लगता है। सातवां जो लक्षण दिखेगा आपको वो है मूड स्विंग होना। मूड स्विंग्स महिला के गर्भवती होने का एक संकेत है। छः से दस सप्ताह के भीतर ज़्यादातर महिलाएं मूड स्विंग का अनुभव करती हैं। एस्ट्रोजन, प्रोजेस्टेरोन और एचसीजी हार्मोन आरोपण के बाद तेजी से बढ़ते हैं, जिससे मूड स्विंग होता है। तो फ्रेंड्स, ये थे सक्सेसफुली इम्प्लांटेशन होने की कुछ symptom. और फ्रेंड्स, ऐसा भी हो सकता है कि किसी फीमेल्स में ये symptoms है वो नज़र आए और किसी फीमेल्स को नज़र ना आए। किसी किसी फीमेल्स में सिर्फ दो तीन नज़र लक्षण ही नज़र आते हैं और किसी फीमेल्स में एक भी लक्षण नज़र नहीं आता है, तब भी उसका सक्सेसफुली इंप्लांटेशन हो जाता है और गर्भ ठहर जाता है। तो फ्रेंड्स, आई होपफुली मेरा आज का वीडियो आप लोगों के लिए यूज़फुल रहेगा। सो मिलते हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।